हाई आज मैं आपके पास बाइलोजी का नेक्स टॉपिक के साथ आया हूं और उस टॉपिक का नाम है इंब्रियो शैक इंब्रियो शैक को हिंदी में भुरूनकोष कहते हैं और या इसका दूसरा नाम अंग रेजीम है फिमेल गेमिटोफाइट मादा यूगमकोद भीद तो हम लोग देखेंगे की इंब्रियो शैक की सनचना देखेंगे हैं तो देखेंगे इंब्रियो सैक की सनचना है बहुत ही असान सा है और इसमें कोई जैदा चीज आपको याद रखने जूरत नहीं पड़ती है लेकिन सबसे पूर इसका इंट investigator समझिए रियो से मिथ्ण है क् होती है या साथ कोष्इक आठ्ट केंद्रक वाली सनचना है महभी जानू जब बन जाती है do इसमें क्या होता है आगे की ओर विर्धी होता है जो मेगार Ci Archives क्रियासी जो महाभी जानू है वह क्या करता है की सम्षुत्रिक विहा जन से बढ़ता है और समसुति भी आजन से बढ़ कि यह क्या करता है को शिकाव करता है लेकिन इसका जो केंदरक होता है ना इसका डिविजन पर ध्यान रखने की बात है कि किर्यासिल जो यह किर्यासिल एक महभी जानू है यह किर्यासिल यह एन होते हैं इसका जो यह केंदरक है यह जो निकलियस है, यह टोटल तीन बार बढ़ते हैं, कितने बार बढ़ते हैं, तीन बार, एक बार बढ़तेगा तेक से दो, दूसरा बार बढ़तेगा तो दो से चार दो दुना चार, तीसरा बार बढ़तेगा चार दुना आठ, यह जो आठ केंदरक बनाते हैं, यह साथ कोश इसमें दो तीन बातों को धियान लगिएगा एक कि चाह ऊपर दीजिए गा तो भी क्या करना है कि फिलीफ वर्म कॉषिका और अंकोषिका बिजन दौर की र मना और इसका बीपरित होगाओ लिखते बीच मेला भी थाहि है खाली यह जो पोल है ना जी धर बिजन दुआर होना चाहिए उदहर चलाजा कर देते है का एक बाक को क्या कैते हैं। बिजनद्वार कहते हैं माईक्रो पॉलर इनका सकन infect layer और चुमिंदर को कोईये थो थो होतल стать कि innovative इस विसेज प्रकार की तुछ लगते इस सज़ा हम लोग फिली फॉर उपकरण का हैं sindi अपकरन हिंदी मैंगरेजी में फिलीफ़ॉर में पेरिटस करिये सिन्हीं अब गया तीन थीन स Mage happy को को क्यां मैं शynnert जीट बोलते हैं और किससमें बीच्पमें जो को शिका है यह को शीका 5 Bulacand इसे हम लोग एक सेल या उस फेर कहते हैं इसे एक सेल या उस फेर कहते हैं हिंदी मिशें अंड कोशिका कहते हैं यही वह कोशिका होती है जो बास तबिक निशेचन में भाग लेती है और निशेचीत हो कर क्या किसका निर्मान करती है भुरून का निर्मान करती है इसी से क्या रोट बनाता है इंब्रियों द्विभुणित होती है बर यहां पर जितने भी केंदरा के यह सभी क्या हैं अर्ध गुनित है अब देखें यह बीच का जो बराचा भाग देख रहे हैं यह सबसे केंद्री एक उसाति हैं या क्या है केंद्रीय कोसा में दो खेंद्र खो कई तो कईन इसको डोल है जो चार आप देख रहे हैं और स effectivement हम नीचे को बढ़ते हैं यह जो चार आप देख रहे हैं यह संख्या चार ही नहीं होता दू भी हो सकता है तीन भी हो सकता है पहुंच भी हो सकता है यह जो भाग देख रहे हैं इसमें कुछ भी नहीं है खाली भाग है तो यह जो खाली भाग होता उसे हम क्या कहते हैं उसे हम भी पाई जाती है तो इसे क्या कहते हैं एंटी पोडल शेल के एंटी मतलब पर्ती और पोडल मतलब मुख तो परती मुख कोशा इसे क्या कहते हैं परती मुख कोशा कहते हैं तो इस परकार यह साथ कोशिका हुआ जिसमें एक पहला कोशिका सबसे बड़ा कोशिका हुआ क्या कहते हैं एंतीपोड़नवल viu कहते हैं अब किन रम शेम को में 3 धो हो थे में 2 धो शेका को साह को सिरक今日は इसे बिच वाले बिच वैंसे क्या कहते है एक को चेसका भुरुन कोष का या मादा यूमकषवित्को यह आप एक चीज ध्यान रखने वाली बात है कि भुरून कोस और भुरून पोस में स्टुडेंट कन्फूजन में आते हैं तो भुरून पोस को इंडो इस प कहते हैं जो क्या कहता हुआ पूण को पोवाशन देता तो पूण पोश हो अला गया देखिये पोष कहां सब बनता का यह जो आपका शेंत्रल स्यावित यदि यह तो मैल गेमिट से सायोजित होकर क्या बनालेगा यदि यह मैल गेमिट जीयोजित होसा फेले तो जाई गोत बिलग इति 20 aja सकwood जाएगा सेंटरल सेल इसका जो unwanted गमिंट से संयभी सुवभा जाब को से अनयकों आप जाएगा अजम्ण के सेंटरल से से जहें का दोनीट सा। जोन एक गम जोनेगा हैं। हैха और बनाएगा यह स्फ़ा इंडोस पर मनाएगा और इसी को क्या कहते हैं भुरून ब्रूरण पोस कहते हैं दें नाम संसर पर यह भुरून पोस भुरून को पोसन देने वाला अब देखें यहां तो सबक् restricted था तो कि एक हैं यहाहां था और क्या होता हैं यह बीवह आंडिया में थे अर्ट था थेडोन होता हुआ टवहले के फिलक्वक एद ड्यक्रा को तोन फोपा दूची अब हां देखे क में सारह को ड्यकिवा Ah सहे एक और दो यहां पर क्या है एन में पोलर निकली में यानि निकली मौ यहां यह एक क्या हुआ एक अमिल गीमिट बला जूट गया तो टोटल नहीं कितना हो गया एक-डो और तीन-निद्वेंट थीरियें यह बहुत-बार अब्यक्टिब भीहारगोड में पुछा हुआ है कि फ्रून पोस्ट इंडो एस्परमी देश्ट्रक्चर आप तो थिरी एन इस में क्या कहेंगे टिप्लॉइट थिरी एन सनचना होता है तिस परकार आप आज देखें कि भुरून कोश या मादा युक मकोद भीत कितना असान सा सनचना है जिसे आप मेरे यूट्यूब चेनल पर देखकर भी मना सकते हैं समझ सकते हैं यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद पर आ तो ना केबल वीडियो को लाइक करें बल्कि मेरे यूट्यूब चेनल परकासर बाइलोजी हब को एपिक को सब्सक्राइब भी किजिए और साथ ही साथ इसे जेदा सी जेदा सेयर किज और अपने ग्रूप में जितने भी स्टूडेंट है तो उनके पास ये वीडियो पहुंचाने के लिए उनको वाट्सेप पर फेस्बुक पर सब जगह सेयर करके पहुंचाने का कार्ज किजिए फिर मिलेंगे हम आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद झाल झाल झाल